स्वागत है आपका हमारे YouTube channel samajik vigyan 4 u में। आज हम पढ़ने जा रहे हैं क्लास नाइन का चौथा चैप्टर भारत में खाद्य सुरक्षा। इस अध्याय में हम पढ़ेंगे khadya suraksha kya hai,
khadya suraksha क्यों, किसी आपदा के समय खाद्य सुरक्षा कैसे प्रभावित होती है, खाद्य असुरक्षित कौन है, भारत में खाद्य सुरक्षा, बफर स्टॉक क्या है, न्यूनतम समर्थित कीमत क्या है, निर्गम कीमत क्या है, सार्वजनिक वितरण प्रणाली क्या है, भारतीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 क्या है, अंत्योदय अन्न योजना क्या है, सहायकी यानी कि सब्सिडी क्या है और सहकारी समितियों की खाद्य सुरक्षा में भूमिका। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि khadya suraksha kya hai. जीवन के लिए भोजन उतना ही आवश्यक है जितना कि सांस लेने के लिए वायु। जब भी अनाज के उत्पादन या उसके वितरण की समस्या आती है तो निर्धन परिवार इससे अधिक प्रभावित होते हैं। किसी भी देश में खाद्य सुरक्षा केवल तभी सुनिश्चित होती है जब सभी लोगों के लिए पर्याप्त खाद्य उपलब्ध हो, सभी लोगों के पास स्वीकार्य गुणवत्ता के खाद्य पदार्थ खरीदने की क्षमता हो और खाद्य की उपलब्धता में कोई बाधा नहीं हो। अब देखते हैं खाद्य सुरक्षा क्यों जरूरी है। खाद्य सुरक्षा इसलिए जरूरी है क्योंकि समाज का गरीब वर्ग तो हर समय खाद्य सुरक्षा से ग्रस्त हो सकता है, परंतु जब देश भूकंप, सूखा, बाढ़, सुनामी, फसलों के खराब होने से पैदा हुए अकाल आदि राष्ट्रीय आपदाओं से गुजर रहा हो तो निर्धनता रेखा से ऊपर के लोग भी खाद्य सुरक्षा से ग्रस्त हो सकते हैं। अब ये देखते हैं कि किसी आपदा के समय खाद्य सुरक्षा कैसे प्रभावित होती है। किसी प्राकृतिक आपदा जैसे सूखे के कारण खाद्यान्न की कुल उपज में गिरावट आती है। इससे प्रभावित क्षेत्र में खाद्य की कमी हो जाती है। खाद्य की कमी के कारण कीमतें बढ़ जाती है। कुछ लोग ऊंची कीमतों पर खाद्य पदार्थ नहीं खरीद सकते। अगर यह आपदा अधिक विस्तृत क्षेत्र में आती है या अधिक लंबे समय तक बनी रहती है तो भूखमरी की स्थिति पैदा हो सकती है। व्यापक भूखमरी से अकाल की स्थिति बन सकती है। दूषित जल या सड़े भोजन के प्रयोग से महामारियां उत्पन्न होती है। 1943 का बंगाल का अकाल सबसे भयानक अकाल पड़ा था, जिससे करीब 30 लाख लोग मारे गए थे। अब देखते हैं खाद्य असुरक्षित कौन है। जब हम खाद्य असुरक्षित लोगों की बात करते हैं तो उसमें भूमिहीन पारंपरिक दस्तकार, कामगार, निराश्रित तथा भिखारी, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और अन्य पिछड़ी जातियों के कुछ वर्ग आते हैं। खाद्य असुरक्षा से ग्रस्त आबादी का बड़ा भाग गर्भ, गर्भवती तथा दूध पिला रही महिलाओं तथा 5 वर्ष से कम उम्र के बच्चों का है। कुछ राज्य जैसे उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र के कुछ भागों में खाद्य की दृष्टि से असुरक्षित लोगों की अधिक संख्या है।
भारत में खाद्य सुरक्षा। स्वतंत्रता के बाद भारत ने खाद्यान्नों में आत्मनिर्भरता प्राप्त करने के सभी उपाय किए। हरित क्रांति के आगमन से भारत ने गेहूं और चावल के उत्पादन में वृद्धि पाई है। सत्तर के दशक के बाद हरित क्रांति के आगमन से देश में अकाल नहीं पड़ा है। देश भर में उपजाई जाने वाली विविध फसलों के कारण भारत आत्मनिर्भर बन गया है। सरकार द्वारा सावधानी पूर्वक तैयार की गई खाद्य सुरक्षा व्यवस्था के कारण देश में अनाज की उपलब्धता और भी सुनिश्चित हो गई है। इस व्यवस्था के दो घटक हैं, बफर स्टॉक और सार्वजनिक वितरण प्रणाली। बफर स्टॉक क्या है? बफर स्टॉक भारतीय खाद्य निगम एफसीआई के माध्यम से सरकार द्वारा अधिप्राप्त अनाज, गेहूं और चावल का भंडार है। न्यूनतम समर्थित कीमत क्या है? भारतीय खाद्य निगम अधिशेष उत्पादन वाले राज्यों में किसानों से गेहूं और चावल खरीदता है। किसानों को उनकी फसल के लिए पहले से घोषित कीमतें दी जाती है। इस कीमत को न्यूनतम समर्थित कीमत कहा जाता है। निर्गम कीमत क्या है? सरकार आपदा काल से निपटने के लिए कमी वाले क्षेत्रों में और समाज के गरीब वर्गों में बाजार कीमत से कम कीमत पर अनाज का वितरण करती है। इस कीमत को निर्गम कीमत कहते हैं। सार्वजनिक वितरण प्रणाली क्या है? भारतीय खाद्य निगम द्वारा अधिप्राप्त अनाज को सरकार राशन दुकानों के माध्यम से समाज के गरीब वर्गों में वितरित करती है। उचित दर वाली दुकानों के माध्यम से चीनी, खाद्यान्न, खाना पकाने के लिए मिट्टी के तेल को बाजार कीमत से कम कीमत पर लोगों को बेचा जाता है। भारतीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013, इसके तहत खाद्य एवं पोषण संबंधी सुरक्षा सस्ती कीमतों पर उपलब्ध कराई जा सके ताकि मानव गरिमामयी जीवन निर्वाह कर सके। इस अधिनियम के तहत 75% ग्रामीण जनसंख्या एवं 50% शहरी जनसंख्या को योग्य परिवार में वर्गीकृत किया गया है। अंत्योदय अन्न योजना। अंत्योदय अन्न योजना दिसंबर 2000 में शुरू की गई। इस योजना के तहत दो रुपये प्रति किलोग्राम गेहूं और तीन रुपये प्रति किलोग्राम की आर्थिक सहायता प्रत्येक गरीब परिवार को 35 किलोग्राम अनाज उपलब्ध कराया गया। इस योजना से दो करोड़ परिवार जुड़े हुए हैं। सब्सिडी। सब्सिडी वह भुगतान है जो सरकार द्वारा उत्पादक को बाजार कीमत की अनुपूर्ति के लिए किया जाता है। सहकारी समितियों की खाद्य सुरक्षा में भूमिका। सहकारी समितियां खाद्य सुरक्षा में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही है। सहकारी समितियां निर्धन लोगों को खाद्यान्न की बिक्री के लिए कम कीमत वाली दुकानें खोलती हैं। तमिलनाडु में 94% राशन की दुकानें सहकारी समितियों के माध्यम से चलाई जा रही है। दिल्ली में मदर डेयरी और गुजरात में अमूल एक सफल सहकारी समिति का उदाहरण है। इन्होंने देश में श्वेत क्रांति ला दी है।
इसी तरह महाराष्ट्र में academy of development science ADS ने विभिन्न क्षेत्रों में अनाज बैंकों की स्थापना के लिए गैर सरकारी संगठनों के नेटवर्क का निर्माण किया है। अब अनाज बैंक धीरे धीरे महाराष्ट्र के विभिन्न भागों में खुलते जा रहे हैं।
चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए।